हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे क्लास में। मैं अजय भास्कर हमेशा की तरह आज भी एक मैथ का इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आपके सामने आया हूं, जिसका नाम है Rationalization यानी कि परिमेयकरण। यह कहने को तो क्लास नाइन्थ का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन ये class tenth, eleven, twelfth, graduation में भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट होगा। इसके साथ ही ये आपके कंपटीशन एग्जाम में भी इससे रिलेटेड प्रॉब्लम आपको सॉल्व करने को मिलेंगे। आज भी कंपटीशन एग्जाम में इससे रिलेटेड प्रॉब्लम आते हैं, इसीलिए ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि इसका निर्माण कहाँ पर हुआ और यह किस तरह के प्रॉब्लम सॉल्व करने में हमारी हेल्प करेगा। तो अगर हम लोग बात करें रियल नंबर की, तो रियल नंबर में हमें पता है कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या दोनों मिले हुए रहते हैं, यानी कि real number is the combination of rational number and also irrational number. तो जब मैथ के विद्वानों ने इस रियल नंबर से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व करना स्टार्ट किया तो उनके सामने एक समस्या आई। समस्या यह थी कि एक ऐसा प्रॉब्लम आया जिसमें एक इरेशनल नंबर और इरेशनल नंबर दोनों मिल गए। अब ये दोनों ऐड हो नहीं सकते थे। जब ऐड नहीं हो सकते तो इसे कैसे सॉल्व किया जाए, इसके लिए उन्होंने इस मेथड का क्रिएशन किया। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे ये रैशनल है, ये इरेशनल है, और इस प्रकार के प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए उन्होंने Rationalization का यूज किया। उसके अंतर्गत एक पॉइंट आया जिसको हम लोग कहते हैं कॉन्जुगेट, जिसे हिंदी में संयुग्म कहा जाता है, संयुग्म। इसमें देखिए कभी भी अगर कोई रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर प्लस या माइनस में रहे तो उसे हम लोग चेंज कर सकते हैं। देखिए अगर ये five plus under root seven है तो अगर हम उसका कंजुगेट लिखेंगे, बोलेगा कि write the conjugate of five plus under root seven, तो इसको हम लोग सिर्फ बीच वाला साइन चेंज कर देंगे और इसको ऐसे ही लिख देंगे। ठीक है, मतलब कॉन्जुगेट जैसे ही कहा है या संयुग्म जैसे ही कहा तो आप ये प्लस को माइनस कर दीजिएगा। इसके बाद अगर मैं एक और एग्जांपल की बात करूँ तो एक मान लीजिए सिक्स प्लस रूट थ्री, इसका कंजुगेट की बात करेगा कोई तो यहाँ पे हम लोग सिर्फ बीच वाला साइन चेंज कर देंगे। अब यहाँ पे बोला गया root three plus root five का कंजुगेट लिखिए, तो रूट थ्री प्लस फाइव का कंजुगेट लिखने के लिए हम ऐसे root three minus root five ऐसे लिखेंगे, लेकिन यह गलत हो जाएगा। गलत इसलिए हो जाएगा क्योंकि बीच में हमारा माइनस का साइन आ चुका है और माइनस हम लोग हमेशा बड़ा में से छोटा को करते हैं, तो ये हमारा होगा root five minus root three. तो ये Rationalization का एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कंजुगेट, और कंजुगेट लिखने में आपको सिखा दिया, मतलब कोई भी प्लस और माइनस से रिलेटेड प्रॉब्लम दिया रहे जिसमें इरेशनल नंबर और रैशनल नंबर का कॉम्बिनेशन हो तो हम लोग साइन को चेंज कर देंगे। अब आइए हम लोग यहाँ पर कुछ पॉइंट की बात कर लेते हैं। इससे रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले हमें कुछ पॉइंट पर डिस्कस करना आवश्यक हो जाता है, क्योंकि वो सब पॉइंट अभी आने वाले हैं। जब हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो वो सब आएंगे, इसलिए पहले वो पॉइंट समझ लीजिए। देखिए सबसे पहले तो पावर का multiplication, addition, subtraction, divide divide ये सारा चीज़ आना चाहिए। तो यहाँ पर अगर एक हम बात करते हैं, ये हमारा ए है यानी कोई नंबर है, इसका अगर पावर एम है तो, और आगे अगर हम बात करते हैं मल्टीप्लाई में सेम वही नंबर है, सेम वही नंबर है और उसका पावर भी एम है, तो जब इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तब देखिए इसका पावर ऐड हो जाएगा, यानी कि यह हो जाएगा ए का ए का पावर टू एम। ठीक है, देखिए ये चीज़ आप समझिए, जैसे यहाँ पे मैं फाइव लेता हूँ, फाइव का पावर टू है, प्लस यहाँ भी मैं फाइव लेता हूँ, फाइव का पावर टू है। मतलब देखिए बेस, नीचे वाले को बेस कहते हैं, ये ए है और ये एम है, तो इसे हम लोग बेस कहेंगे और इसे पावर कहेंगे। तो ये बेस और पावर है, तो जब बेस सेम हो, जब बेस सेम हो तो मल्टीप्लाई होने के बाद वो सेम रहेगा, लेकिन उसके जो पावर होंगे वो दोनों पावर ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पर भी सेम है, ये देखिए ये इसका बेस सेम है इसीलिए बेस लिखिएगा और इसके साथ ही आप दो और दो को जोड़ दो। जैसे यहाँ दो और दो को मैं जोड़ूंगा तो ये फोर होगा। ठीक है, तो ये फाइव का पावर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। ऐसे ही एक और एग्जांपल ले लीजिए, मान लीजिए यहाँ बी का पावर एन है और प्लस यहाँ बी का पावर टी है, तो यहाँ पर देखिए बेस सेम है, बेस सेम है तो बेस हम लोग ऐसे लिखेंगे और ऊपर में सिर्फ पावर को जोड़ देंगे। ज़रूरी थोड़े ना है कि हमेशा बेस सेम रहेगा और पावर भी सेम रहेगा, पावर सेम नहीं रहा। मान लीजिए यहाँ एम है, यहाँ एम है, तो हमने एम एम मतलब टू एम कर दिया, यहाँ पे पावर टू था, यहाँ टू था तो फोर कर दिया, लेकिन यहाँ पावर एन है और टी है तो हम एन प्लस टी करेंगे। हमें बस ध्यान ये रखना है कि पावर बेस सेम है तो सेम लिखेंगे, लेकिन पावर को ऐड करेंगे मल्टीप्लाई में। और यहीं पर अगर डिवाइड रहता, जैसे ये दूसरा है ए का power m divided by a का पावर एन, ठीक है, तो ये बेस तो सेम है तो बेस सेम रहेगा, लेकिन इसका जो पावर है वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। यानी कि अगर दिया हुआ है फाइव का power four divided by five का पावर टू, तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो आएगा फाइव का पावर टू, क्योंकि पावर माइनस हो गया। तो ये दो पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। अब मैं अगला पॉइंट समझाने जा रहा हूँ। अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट है, इसको भी आप नोट डाउन करते चलिए। अगर दो अंडर रूट वैल्यू को मतलब यहाँ पे अगर दो अंडर रूट है, सेम बेस है उसका under root a under root b, तो इसको जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो इस सेम आएगा, सिर्फ ए, मतलब अंडर रूट हट जाएगा। अंडर रूट क्यों हटेगा ये देखिए, यहाँ पे ए का पावर वन बाई टू है, ये अंडर रूट का मतलब ही होता है वन बाई टू, ठीक है। तो ए का पावर वन बाई टू है और यहाँ भी ए का पावर वन बाई टू है, ये मल्टीप्लाई कीजिए तो यहाँ पर हम देखते हैं कि बेस सेम है, बेस सेम है तो बेस को मैं ऐसे ही लिखा, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है इसीलिए ये वन बाई टू इंटू ये प्लस वन बाई टू हो जाएगा, one by two plus one by two multiply है इसलिए। अभी मैं बताया था ना कि बेस सेम रहेगा तो पावर ऐड हो जाएगा, तो यहाँ पे बेस सेम है तो पावर ऐड किए और जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो ये ए का पावर वन आएगा और ए का पावर तो वन ए ही होता है, ठीक है। तो ये आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट फार्मूला है, ये आप नोट डाउन कर लीजिए ये। अब इससे आगे देखिए एक और इम्पॉर्टेंट फार्मूला है। देखिए एक फार्मूला है a plus b multiply a minus b, इसका जो रिजल्ट आएगा वो आएगा a square minus b square. ये भी आप नोट डाउन कर लीजिए, ये दो फार्मूला। आगे देखिए आप, अगर यहाँ पर कोई ऐसे दिया हुआ है a by b under root a by b, मतलब ए बटा बी का पूरा अंडर रूट है, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं under root a under root b. वैसे ही अगर यहाँ पर दिया हुआ है under root a multiply under root b, तो आप इसको लिख सकते हैं under root a into under root b, मतलब दोनों पे अगर पूरे में अंडर रूट है तो आप उसको सेपरेट सेपरेट अंडर रूट कर सकते हैं। ये भी आपको याद होना चाहिए। तो मैंने फार्मूला बताया, एक ये दो तीन चार पाँच छः फार्मूला आप तक बताया मैंने। ये छः फार्मूला आप लोग नोट डाउन कीजिए। अब हम लोग आगे चलते हैं। अब आगे बोलता है कि कोई भी एक फ्रैक्शनल वैल्यू है, फ्रैक्शनल वैल्यू मान लीजिए फाइव बाई रूट थ्री है। अब फ्रैक्शन में ये समझिए कि फ्रैक्शनल वैल्यू में दो पार्ट होते हैं, एक न्यूमरेटर एक डिनोमिनेटर, और जब भी हम आंसर देंगे तो प्रॉपर फ्रैक्शन में देना पड़ता है हमें आंसर। यानी कि ये मान लीजिए किसी प्रॉब्लम को सॉल्व किए और यहाँ पे आंसर आया five by under root three, तो ये एक फ्रैक्शनल वैल्यू है और फ्रैक्शन में हमेशा हमें प्रॉपर फ्रैक्शन लिखना पड़ता है किसी चीज़ का आंसर में। और प्रॉपर फ्रैक्शन तब होता है जब उसका न्यूमरेटर में ये अंडर रूट थ्री का वैल्यू या कोई भी अंडर रूट वैल्यू ना आए। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि फ्रैक्शन में कभी भी ये अंडर रूट वाला वैल्यू नहीं आना चाहिए, और अगर अंडर रूट वाला वैल्यू आएगा तो हम लोग रैशनलाइज करेंगे और रैशनलाइज करके उसे अंडर रूट से बाहर निकालेंगे। तो चलिए हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। ये five by under root three है, इसको बोला गया रैशनलाइज कीजिए। तो रैशनलाइज देखिए कैसे होगा। रैशनलाइज क्यों हुआ ये समझ में आया? रैशनलाइज इसलिए करेंगे क्योंकि ये प्रॉपर फ्रैक्शन में नहीं है और हम किसी चीज़ का आंसर लिखते हैं तो वो प्रॉपर फ्रैक्शन में होना चाहिए। तो इसको रैशनलाइज करते हैं तो देखिए ये five by under root three और इसे मल्टीप्लाई करेंगे और ये अंडर रूट थ्री को, इस अंडर रूट थ्री को हम लोग ऊपर नीचे दोनों तरफ लिखेंगे, यानी कि अंडर रूट थ्री बटा अंडर रूट थ्री।
अब इसे लिखने से क्या बेनिफिट हुआ, तो ये अंडर रूट थ्री और ये अंडर रूट थ्री ये दोनों कट जाएगा, समझ रहे होगे आप लोग। ये दोनों जब कट जाएगा तो यहाँ पे क्या आएगा, वन आएगा, और five by under root three Guna one one ही रहा। तो इसीलिए हम लोग ऊपर नीचे अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दिए, इससे कोई इफेक्ट नहीं आएगा इस वैल्यू पे, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो five into under root three मतलब फाइव अंडर रूट थ्री, और यहाँ पे क्या आया, under root three multiply under root three, मतलब यहाँ पर फाइव अंडर रूट थ्री। आप लोग सॉल्व करोगे तो देखोगे, अभी मैंने आप लोगों को बताया था एक फॉर्मूला कि ये under root a into under root a multiply होकर ए होगा। क्यों होगा ये मैं समझा चुका था, क्योंकि ए का पावर वन बाई टू है और इंटू ए का पावर वन बाई टू है। यहाँ पे बेस सेम है, पावर कुछ भी हो मल्टीप्लाई में है ये, तो ये पावर ऐड हो जाते हैं, ये मैं आपको समझाया था, यानी कि ये ए का पावर वन हो जाएगा। तो इसी प्रकार यह भी under root into under root under root three into under root three ये थ्री हो जाएगा। तो ये देखिए रैशनलाइजेशन है। इस रैशनलाइजेशन से यहाँ पे देखिए आप इरेशनल और रैशनल नंबर के वैल्यू थे जो कि फ्रैक्शनल में थे, तो हमने यहाँ पे जो डिनोमिनेटर इरेशनल में था उसे हम लोग रैशनल में कन्वर्ट किया, और यह एक प्रॉपर रैशनल है, यह एक प्रॉपर फ्रैक्शन वैल्यू है जो कि हमारा आंसर हो सकता है। वैसे ही अगर हमारा कोई और प्रॉब्लम हो, जैसे एक वैल्यू ले लीजिए, जैसे एक सवाल है हमारे पास one by three plus under root two, तो इसको कैसे हम लोग रैशनलाइज करेंगे ये देखिए। तो अभी मैंने आपको बताया था कि जब ये प्लस बीच में आ जाए ना दो नंबर के बीच में, तो हम लोग कंजुगेट करते हैं। तो इसका कंजुगेट क्या हो जाएगा, Conjugate of three plus under root two क्या होगा, तो मैं बोला था साइन चेंज कर दीजिए, तो three minus under root two, ठीक है। तो अब इसे जब हम लोग रैशनलाइज करेंगे तो देखिए ये नंबर तो ऐसे ही लिखेंगे, लेकिन इस साइड ऊपर और नीचे जो मल्टीप्लाई करेंगे उसके कंजुगेट टर्म से करेंगे, मतलब डिनोमिनेटर में जो रहेगा डिनोमिनेटर का कंजुगेट टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे। तो कंजुगेट टर्म हमें लिखने आता है, ये three plus under root two है और three plus under root two का कंजुगेट क्या होगा, three minus under root two. तो इससे हम लोग ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, समझ रहे होगे आप लोग। देखो इसे, अब इसे जब आप लोग सॉल्व करोगे तो कोई भी नंबर को किसी वन से मल्टीप्लाई किया जाए तो वह सेम रहता है, तो ये three minus under root two रहेगा। और इसे करोगे तो यहाँ देखो मल्टीप्लाई है तो ये आ जाएगा three plus under root two bracket में three minus under root two, यानी कि बीच में मल्टीप्लाई साइन। और याद करो अभी मैं पीछे एक फॉर्मूला लिखवाया था, a plus b multiply a minus b, इसका रिजल्ट क्या था, आप पेज पलट कर देखो क्या था, देखो a square minus b square. तो यहाँ पे सेम इसी पैटर्न पे ये है, देखो a plus b और ए माइनस बी, ठीक है। तो इसे आप लोग जब सॉल्व करोगे तो ये ऊपर में तो as it is three minus under root two रहेगा, लेकिन ये थ्री और थ्री ये ए है तो ए का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि थ्री का स्क्वायर माइनस बी के जगह पे क्या है under root two and under root two, तो अंडर रूट टू का स्क्वायर कर देंगे, तो अंडर रूट टू का स्क्वायर। आगे सॉल्व करो तो देखो three minus under root two, अब इसे थ्री का स्क्वायर क्या होता है हमें पता है नाइन होता है, एंड अंडर रूट टू का स्क्वायर क्या होगा, अंडर रूट टू का स्क्वायर का मतलब क्या होता है टू टाइम्स, मतलब under root two multiply under root two ये हम लिख सकते हैं। और कोई भी दो नंबर दो अंडर रूट को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम नंबर आता है, ये पता है ना, बस अंडर रूट से बाहर हो जाएगा। तो ये नाइन माइनस टू यानी कि ये आएगा three minus under root two by seven. तो यहाँ पर यह जो हमारा सवाल दिया गया था इसके डिनोमिनेटर में देखो क्या लिखा हुआ है, डिनोमिनेटर में three plus under root two लिखा हुआ है, यानी कि एक irrational नंबर है और इरेशनल हमारा फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर में नहीं होना चाहिए, इसीलिए हम लोग रैशनलाइज किए और रैशनलाइज कर कर हम इसे प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज किए जो कि पॉसिबल है। अब हम लोग नेक्स्ट सवाल लेंगे। यह सवाल एक इम्पॉर्टेंट सवाल था जो कि पहले कभी आया हुआ है। अब हम लोग एक और प्रश्न उठाते हैं rationalization को समझने के लिए। देखो यहाँ पर एक सवाल हम ले लेते हैं, जैसे ये one by eight plus five root two. अब धीरे धीरे हम लोग कैलकुलेशन टफ करते जाएंगे क्योंकि फंडा तो हम सीख ही गए हैं rationalization क्यों होता है, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, लेकिन अब हम इसे थोड़ा डिफ़िकल्ट लेंगे, डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम को लेंगे जिससे हमारा कैलकुलेशन अच्छा हो। तो मैंने सबसे पहले क्या कहा कि डिनोमिनेटर का कॉन्जुगेट लिख देना है, तो यहाँ पे लिखिए आप conjugate of eight plus five under root two क्या होगा, तो सर बीच का साइन चेंज हो जाएगा, eight minus five root two. अब हम लोग क्या करेंगे, इस कंजुगेट से ऊपर नीचे हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे अगर रैशनलाइज करना हो तो। तो ये फाइव अंडर रूट टू, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर rationalization करने बोला गया तो हम उसका कंजुगेट लिखेंगे, अगर बीच में प्लस माइनस का साइन है तब कंजुगेट लिखाएगा, लेकिन अगर ये वन बाई रूट थ्री दे दिया गया इसका कंजुगेट नहीं लिखाएगा। याद रखिएगा जब रूट थ्री मतलब रैशनल नंबर और इरेशनल के बीच में प्लस माइनस का साइन होगा तभी कंजुगेट लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस का साइन था इसीलिए कंजुगेट लिखे, और रैशनलाइज करने के लिए हम क्या करेंगे, one by eight plus five root two से को मल्टीप्लाई करेंगे कंजुगेट टर्म से ऊपर एंड नीचे, तो मतलब न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करेंगे एंड डिनोमिनेटर में भी। तो इसे जब मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, ये तो वन ही ऊपर में eight minus five root two होगा क्योंकि वन से मल्टीप्लाई है, बट डिनोमिनेटर में क्या होगा, तो डिनोमिनेटर में हम देख रहे हैं वही फॉर्मेट में, देखिए ए प्लस बी into a minus b, इसी फॉर्मेट में है। ए के जगह पर क्या है, एट है, और बी के जगह पर क्या है, फाइव रूट टू है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो हमें पता है, a square minus b square. तो यहाँ पर हम लिखेंगे eight square minus five under root two का स्क्वायर। आगे सॉल्व करोगे इसे आप लोग तो देखो आठ, ये eight minus five root two और अपॉन एट का पावर कितना होता है सिक्सटीन, एट का power two sixteen minus five, ये आप समझो, ये देखो फाइव अंडर रूट टू का स्क्वायर मतलब five under root two multiply five under root two, तो ये हम लिख सकते हैं फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ये अंडर रूट टू और अंडर रूट क्या होगा टू, तो ट्वेंटी फाइव और टू फिफ्टी, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, eight minus five root two upon पचास में से सोलह को निकालोगे तो क्या आएगा माइनस थर्टी फोर। क्यों आएगा माइनस थर्टी फोर, क्योंकि पचास बड़ा है और पचास के साथ कौन सा साइन है माइनस का, इसीलिए इसका जो एग्जैक्ट वैल्यू आएगा वो आएगा माइनस थर्टी फोर। और आप जानते हो कि जब भी हम प्रॉपर फ्रैक्शन लिखेंगे तो डिनोमिनेटर हमारा पॉजिटिव होना चाहिए, इसीलिए ऊपर में आ जाएगा minus eight minus five under root two upon thirty four, ये आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आगे एक और हम प्रॉब्लम लेंगे। देखिए एक प्रॉब्लम मैं ले रहा हूँ जो कि आपका दो हज़ार ग्यारह में आया हुआ है एग्जाम में क्लास नाइन्थ का, ठीक है। तो उसे हम लोग करते हैं। यहाँ पर मैं प्रीवियस ईयर के भी कुछ इंपॉर्टेंट सवाल लूँगा। देखिए सवाल ऐसा था दो हज़ार ग्यारह में कि rationalise the denominator of rationalise the denominator of two by under root three minus under root five, इसको बोला गया है। ये दो हज़ार ग्यारह का सवाल है, इलेवेंथ क्लास का, ठीक है। तो इसको बोला गया रैशनलाइज कीजिए। अब रैशनलाइज करने के लिए आपको सबसे पहले क्या बोला गया है, तो अगर प्लस या माइनस में डिनोमिनेटर लिखा रहे और उसमें रैशनल और इरेशनल रहे या irrational number रहे तो उसके हम कॉन्जुगेट टर्म को लिखेंगे। तो मेनली हमारा पर्पस रहता है Rationalization का कि उसके डिनोमिनेटर को हम लोग रियल नंबर के रैशनल नंबर में चेंज कर सके। तो चलिए हम लोग सबसे पहले कॉन्जुगेट लिखते हैं। Conjugate of under root three minus under root five is क्या होगा, देखिए तो ये अंडर रूट थ्री तो छोटा है अंडर रूट फाइव से, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं under root five plus under root three. अब आगे इसे आप रैशनलाइज करो तो rationalization, rationalize the denominator denominator. कैसे, तो सेम हम उसके जो कंजुगेट टर्म है, इसका जो कंजुगेट टर्म है उससे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा, देखो ये रूट फाइव, यहाँ रूट थ्री पहले दिया हुआ है, तो ऐसा करते हैं कि रूट थ्री हम पहले रखते हैं और रूट फाइव को बाद में रखते हैं, प्लस साइन है कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो root three plus root five बटा root three plus root five. आगे सॉल्व करो इसे तो टू मल्टीप्लाई हो जाएगा बोथ से, मतलब यहाँ टू रूट थ्री से भी मल्टीप्लाई होगा और रूट फाइव से भी मल्टीप्लाई होगा। आगे हम लोग ये देखो ये फॉर्मेट फिर से वही है, ए माइनस बी और ए प्लस बी दोनों मल्टीप्लाई में, तो क्या होता है formula, a square minus b square. तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे रूट थ्री का स्क्वायर माइनस रूट फाइव का स्क्वायर। आगे सॉल्व करो इसे तो ये आएगा two under root three plus under root five, और यहाँ थ्री का पावर, रूट थ्री का पावर, रूट थ्री का स्क्वायर है, पावर टू है, तो ये क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा, और रूट फाइव का फाइव ही रहेगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, ये two under root three plus under root five, और ये ब्रैकेट में था, और ये देखिए माइनस फाइव और थ्री है, तो यहाँ पे माइनस टू आया, माइनस टू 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 cut गया, और ये नीचे में वन आया, और ये माइनस नीचे में रहेगा नहीं तो ऊपर जाएगा, यानी कि ये होगा minus root three plus root five bracket में, ये इसका आंसर होगा। अब यहाँ पर मैं एक और सवाल लेता हूँ जो कि दो हज़ार चौदह में आया था और वो भी रैशनलाइज करने बोला गया था, ठीक है। तो रैशनलाइज करने बोला गया था और वो सवाल इस प्रकार था, six minus four six minus four root three upon six plus four root three, six plus, ये मार्कर ख़त्म हो गया आज, six plus four root three, ये कब आया, टू थाउजेंड फोर्टीन में आया है यह सवाल। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो हम लोग सबसे पहले क्या लिखेंगे, डिनोमिनेटर का कंजुगेट, और डिनोमिनेटर में क्या है, six plus four root three है, six plus four root three, इसका कंजुगेट लिखेंगे तो six minus four root three. Conjugate लिखने में सिखाया, बीच वाले साइन को चेंज कर दीजिए। अब रैशनलाइज कीजिए, rationalise the denominator, तो क्या होगा, ये होगा सिक्स प्लस सिक्स माइनस है फोर रूट थ्री, और बट्टा में क्या दिया हुआ है six plus four root three. तो इसे क्या चीज़ से मल्टीप्लाई करेंगे, तो इसके कंजुगेट टर्म से हम लोग ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। कंजुगेट टर्म इसका क्या है, six minus four root three बटा six minus four root three, ये मल्टीप्लाई कर दिए। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि ये ए है, ये बी है, ये भी ए है, ये भी बी है। तो जो मैं फॉर्मूला बताया था वो तो था a plus b into a minus b, लेकिन यहाँ पे दोनों का साइन सेम है तो हम लिख सकते हैं कि दोनों एक जैसा है, मतलब दोनों का एक जैसा, इसीलिए होल स्क्वायर।
ये होल स्क्वायर। और आगे आप लोग देखिए तो ये तो a plus B और a minus B है, तो इसे हम लोग लिख सकते हैं सिक्स का square minus four into root three का स्क्वायर। इसे आप लोग ध्यान से देखिएगा तो आप लोग पढ़े हुए हैं a minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला, जो कि होता है a square minus two a b plus b square. तो हम लोग इसे इस फॉर्मेट में चेंज करेंगे तो a की जगह पर क्या है, सिक्स है, तो हम लोग सिक्स का स्क्वायर लिखेंगे, सिक्स का स्क्वायर और फिर आगे माइनस टू ए बी में क्या है तो ए सिक्स है और ये फोर रूट थ्री है, मतलब सिक्स हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ए बी को, मतलब six into four root three मतलब छः चौका चौबीस रूट थ्री हो जाएगा, चौबीस, हाँ चौबीस और ये चौबीस और टू अड़तालीस। इसे एक बार मैं वैल्यू लिख देता हूँ, टू इंटू हम लोग लिखेंगे six into four root three और इधर प्लस में फोर रूट थ्री का स्क्वायर, बी का स्क्वायर है ना तो फोर रूट थ्री का स्क्वायर ये लिखा, बट्टा में क्या चलेगा छः का स्क्वायर, छः का स्क्वायर क्या होता है छत्तीस, छत्तीस और इधर फोर अंडर रूट थ्री का स्क्वायर, तो फोर का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन और रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा थ्री ही रहेगा, तो मतलब सिक्सटीन इंटू थ्री मतलब अड़तालीस, ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा अड़तालीस, सोलह बत्तीस सोलह तेरह अड़तालीस, हाँ ठीक है। अब आगे चलिए, आगे हम लोग देखते हैं इसे सॉल्व करेंगे ऊपर वाले को, तो देखो आप लोग छः का स्क्वायर क्या होता है छत्तीस और यहाँ मल्टीप्लाई करो छः दूना बारह और बारह चौके अड़तालीस, तो ये आ जाएगा माइनस अड़तालीस रूट थ्री और उधर हम लोग करते हैं तो फोर मतलब चार चौका सोलह इंटू थ्री मतलब सोलह तिया अड़तालीस, ये हो गया अड़तालीस। अब बट्टा में क्या होगा अड़तालीस में से छत्तीस को घटाना है तो आठ में से छः गया दो और चार में से तीन गया एक, लेकिन साइन किसका रहेगा माइनस का, ठीक है। अब हम लोग आगे देखते हैं तो आगे देखो इसे छत्तीस में से अड़तालीस, छत्तीस और अड़तालीस दोनों ऐड होगा क्योंकि दोनों का साइन प्लस में है, तो आठ छः चौदह और चार तीन सात और एक आठ एटी फोर, इधर हो गया minus forty eight root three और बट्टा में आया माइनस ट्वेल्व। तो ये फोर्टी एट को अगर हम लोग इसमें देखते हैं तो ट्वेल्व हमारा कॉमन है, ट्वेल्व को कॉमन ले लो तो देखो यहाँ पे ट्वेल्व सेवन जा और बारह चौका तो चार रूट थ्री, ये कॉमन निकल गया और यहाँ पे बटा में क्या आएगा माइनस बारह। अब देखो ये माइनस बारह मतलब ये बारह और ये बारह कट गया, ये माइनस वन आया और जब इसे हम लोग प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखेंगे तो माइनस का वैल्यू ऊपर जाएगा और ये आएगा seven minus four root three. तो ये था रैशनलाइजेशन वैल्यू किसका, six minus four root three बटा six plus four root three.
तो यहाँ पर देखिए किस तरह से हम लोग किसी भी फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर को हम लोग चेंज कर पा रहे हैं इरेशनल से रैशनल में। इस मेथड को ही हम लोग कहते हैं Rationalization. और उम्मीद करता हूँ कि आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आया होगा यह टॉपिक। यह टॉपिक आपके लिए इम्पोर्टेंट है, मैंने बता रखा है। तो अगर यह टॉपिक समझ में आया हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल पर अगर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे रिलेटेड आपको कोई भी वीडियो देखना हो तो आप हमारे आई बटन पर जा सकते हैं, वहां पर मैं क्लास नाइन्थ का number system सॉल्व करा रखा हूं और आई बटन पर जाइएगा तो आपको लिंक मिल जाएगा, आप वीडियो को आराम से देख सकते हैं और समझ सकते हैं। अब इस वीडियो को आप लोग उन स्टूडेंट तक पहुंचाने में मदद कीजिए जिसको वाकई में इस वीडियो का ज़रूरत है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
यह आज का चैलेंजिंग सवाल है, आप लोग सॉल्व कीजिए और कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में।